दोस्तों, अगर आप स्टॉक मार्केट में पैसा इन्वेस्ट करना चाहते हैं, ट्रेडिंग करना चाहते हैं या फिर म्यूचुअल फंड में इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो आपको एक डीमैट अकाउंट की जरूरत पड़ेगी। और आज मैं आपको ग्रो एप्लीकेशंस के थ्रू कैसे आप एक डीमैट अकाउंट को ओपन कर सकते हैं, इसका कंप्लीट प्रोसेस लाइव दिखाने वाले हैं। तो आपसे रिक्वेस्ट है कि आप इस वीडियो को कंप्लीट देखें और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कर दें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इसके लिए सबसे पहले ग्रो एप्लीकेशंस को डाउनलोड कर लेना है। इसका लिंक आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, आप प्ले स्टोर से भी इसको डाउनलोड कर सकते हैं। इसके बाद आपको ओपन करना है। ओपन करने के बाद इसको जीमेल से लॉगिन करना होगा। तो इसके लिए आपको कंटिन्यू विद गूगल पर क्लिक करेंगे और आप अपने मोबाइल से कोई भी एक जीमेल आईडी को सिलेक्ट करके लॉगिन कर लेना है। इसके बाद आपको एक मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड करना होगा। तो आप यहाँ पे मोबाइल नंबर को एंटर करेंगे, जो मोबाइल नंबर आपके आधार कार्ड के साथ लिंक है। इसके बाद कंफर्म करेंगे तो आपके मोबाइल पर सिक्स डिजिट का एक ओटीपी आएगा। उस ओटीपी को यहाँ पे एंटर करेंगे और कंफर्म के ऑप्शन में क्लिक करेंगे। इसके बाद आपको फोर डिजिट का पिन सेट करना है, जो आपको ग्रो एप्लीकेशंस को ओपन करते टाइम ज़रूरत पड़ेगी। तो यहाँ पे फोर डिजिट पिन सेट करेंगे, इसके बाद कंफर्म करेंगे। इसके बाद दोबारा यहाँ पे आपको उसी पिन को एंटर करना है कंफर्मेशन के लिए और इसके बाद कंफर्म करेंगे। इसके बाद आपको अकाउंट ओपन करने का प्रोसेस शुरू हो जाएगा। तो यहाँ पे सबसे पहले आपका पैन नंबर एंटर करना है और इसके बाद क्रिएट अकाउंट पर क्लिक करना है। तो आपका नाम पैन कार्ड के थ्रू ऑटोमेटिक फेच हो जाएगा। इसके बाद आपको सिंपली कंफर्म पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे जेंडर पूछेगा, यहाँ से आप अपने जेंडर को सिलेक्ट कर लेना है, मेल है फीमेल है जो भी है यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद मैरिटल स्टेटस जो है वो यहाँ से आपको सिलेक्ट कर लेना है, आप सिंगल है या फिर मैरिड है जो भी है यहाँ से आप सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको ऑक्यूपेशन सिलेक्ट कर लेना है, जैसे कि आप स्टूडेंट है, सेल्फ एम्प्लॉयड है या फिर बिजनेसमैन है या फिर सर्विस करते हैं, आप जो भी है यहाँ से आप सिलेक्ट कर लेना है। अगर आप प्राइवेट सेक्टर में काम करते हैं तो आपको सिंपली प्राइवेट सेक्टर सर्विस के ऊपर क्लिक करना। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको एनुअल इनकम पूछ रहा है, यानी आप साल में कितना कमाते हैं, तो आप अपने हिसाब से यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हैं। तो हम यहाँ से एक से पाँच लाख को सिलेक्ट कर लेते हैं। तो यहाँ पे आपको ट्रेडिंग का एक्सपीरियंस पूछ रहा है। अगर आपको एक्सपीरियंस है ट्रेडिंग के बारे में, यानी शेयर मार्केट के बारे में अगर आपको एक्सपीरियंस है तो यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हैं। एक साल की है, दो साल की है, तीन साल की है, जो भी है यहाँ से आप सिलेक्ट कर सकते हैं। और अगर आप पहली बार अकाउंट ओपन कर रहे हैं तो आपको सिंपली नो एक्सपीरियंस को सिलेक्ट करेंगे और सिलेक्ट करने के बाद प्रोसीड के ऑप्शन में क्लिक करना है। इसके बाद आपको केवाईसी करना है और केवाईसी करने के लिए यहाँ पे मादर का फुल नेम और फादर का फुल नेम आपको फिल करना है। जो आपके आधार कार्ड में है वही आपको यहाँ पे फिल करना है, यानी मैच होना चाहिए सबके नाम, ठीक है। इसके बाद प्रोसीड के ऊपर क्लिक करना है। इसके बाद आपको Bank account का प्रोसेस आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे तीन यूपीआई ऑप्शंस दिए गए हैं, फोन पे, पेटीएम एंड गूगल पे। तीनों में से कोई भी एक को सिलेक्ट करके आपको एक रुपया सेंड करना है। तो हम यहाँ पे गूगल पे को सिलेक्ट करेंगे और बैंक को वेरीफाई के लिए हम एक रुपया सेंड करेंगे और ये जो एक रुपया है ये तीन दिन के अंदर आपके बैंक पे रिटर्न आ जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा बैंक वेरिफिकेशन सक्सेसफुली कंप्लीट हो गया है।
इसके बाद नेक्स्ट प्रोसेस आता है, हमें डिजी लॉकर से केवाईसी कंप्लीट करना है। और केवाईसी के लिए हमारे पास आधार कार्ड होना चाहिए और आधार कार्ड के साथ मोबाइल नंबर लिंक होना चाहिए, ठीक है। तो हम प्रोसीड फॉर केवाईसी पे क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे आपको तीनों बॉक्स में टिक लगाना है। इसके बाद नीचे टर्म्स एंड कंडीशन पर क्लिक करना है। इसके बाद ऑथेंटिकेट आधार पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आप अपना आधार कार्ड नंबर एंटर करेंगे और नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। इसके बाद आपके आधार कार्ड के साथ जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उस पर एक ओटीपी आएगा। उस ओटीपी को आपको यहाँ पे एंटर करना है और सबमिट पर क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे सिक्स डिजिट का सिक्योरिटी पिन मांग रहा है, यानी जब भी आप डिजी लॉकर पे साइन अप किए थे तब भी आप सिक्योरिटी पिन बनाए थे, वही पिन को यहाँ पे आपको एंटर करना है। अगर आप भूल गए हैं तो आप फॉरगेट पिन पे क्लिक करके आप इसको दोबारा सेट कर सकते हैं। तो पिन एंटर करने के बाद आपको सिंपली डन के ऑप्शन में क्लिक करना है। इसके बाद आपका आधार कार्ड जो है वो वेरीफाई हो जाएगा। इसके बाद नीचे पैन कार्ड वेरीफाई करना है, तो इसके लिए सिंपली यहाँ पे टिक लगाना है और अलाउ के ऑप्शन में क्लिक करके इसको परमिशन दे देना है, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा जो केवाईसी है वो सक्सेसफुली कंप्लीट हो चुके हैं। इसके बाद यहाँ पे आपको एक सेल्फी अपलोड करना है, तो आपको सिंपली कैमरा पे क्लिक करना है और आपको एक सेल्फी अपलोड कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको एक मैन्युअली सिग्नेचर करने का ऑप्शन शो हो जाएगा। तो आप इस तरीके से आपका जो नाम है वो इस प्रकार से लिख देना है और इसके बाद सबमिट पर क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको पूछेगा क्या आप ग्रो एप्लीकेशंस पर नॉमिनी ऐड करना चाहते हैं। अगर आप नॉमिनी ऐड करना चाहते हैं तो सिंपली यस प्रोसीड पर क्लिक करना है। यहाँ पे नॉमिनी का फुल नेम, नीचे आपके साथ रिलेशन क्या है वही आपको यहाँ पे एंटर करना है। इसके बाद डेट ऑफ बर्थ फिल करना है और इसके बाद नीचे आपको एक डॉक्यूमेंट देना होता है। ये ऑप्शनल है, अगर आप देना चाहते हैं तो दे सकते हैं, अदरवाइज इसको छोड़ सकते हैं। अगर आप एक से ज़्यादा नॉमिनी रखना चाहते हैं तो यहाँ पे देखिए ऐड अनदर नॉमिनी पर क्लिक करके आप दूसरा नॉमिनी का नाम यहाँ पे एंटर कर सकते हैं और इसके बाद फिनिश नॉमिनी एडिशन पर आपको क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पे आपको आधार ई साइन कंप्लीट करना है, तो आप simply proceed to Aadhaar e sign पर क्लिक करेंगे। इसके बाद टर्म्स एंड कंडीशन आएगा, आप दोनों को सिलेक्ट करेंगे और प्रोसीड के ऑप्शन में क्लिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पे आपका जो आधार कार्ड नंबर है उसको यहाँ पे एंटर करेंगे और ऊपर यहाँ पे टर्म्स एंड कंडीशन को टिक लगाएंगे। इसके बाद सेंड ओटीपी पर क्लिक करेंगे तो आपके आधार कार्ड के साथ रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आएगा। उस ओटीपी को आपको यहाँ पे एंटर करना है और वेरीफाई ओटीपी पर क्लिक करना है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमारा जो ई साइन है वो कंप्लीट हो चुके हैं। और इसके बाद यहाँ पे कंग्रेचुलेशंस का मैसेज शो हो जाएगा, यानी हमारा जो एप्लीकेशन है वो सक्सेसफुली सबमिट हो चुके हैं। यहाँ पे सिर्फ आपका एप्लीकेशन जो है वो सक्सेसफुली सबमिट हुआ है। अकाउंट ओपन होने में अभी तक आपको अड़तालीस से लेकर बहत्तर घंटा समय लगेगा। आपके सारे डिटेल्स वेरीफाई किया जाएगा। अगर सब कुछ सही पाया जाता है तो आपका जो अकाउंट है वो सक्सेसफुली ओपन हो जाएगा।
और इसके बाद सिंपली आपको नीचे एक्सप्लोर पर क्लिक करना है, तो आप ग्रो एप्लीकेशंस का जो होम पेज है उस पर आप आ जाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका जो अकाउंट एक्टिवेशन है वो इन प्रोग्रेस में है और अगर आपके सारे डॉक्यूमेंट सही है तो आपका जो अकाउंट है वो एक्टिवेट हो जाएगा। और जैसे ही आपका अकाउंट एक्टिवेट हो जाता है, एक्टिवेट होने के बाद यहाँ पे प्रोफाइल में क्लिक करके आप फंड ऐड कर सकते हैं और आप किसी भी स्टॉक को बाई कर सकते हैं, सेल कर सकते हैं और आप ट्रेडिंग भी कर सकते हैं। आई होप कि ये वीडियो आपको पसंद आए होंगे। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ। जय हिंद, जय भारत।